जब भी कोई पेशेंट घुटनों के दर्थ के कारण मेरे पास आता है तो उसमें हम सबसे पहले उसका एक्सरे कराते हैं और उससे पूसते हैं कि वो कितना चल पाता है, सिर्या चल पाता है या नहीं चल पाता है, 500 मीटर तक चल पाता है या नहीं चल पाता है तो अगर कोई भी पेशेंट सीलिया चड़ने उतरने में प्राब्लम हो रही है या फिर उसको 100 मिटर भी चलने में कुछ कदम चलने पे भी दर्थ महसूस होता और वो बिना सहरे के नहीं चल पाता है तो उसका X-ray कराना ज़रूरी है X-ray में अगर हमें ये लगता है कि आर्टिकलर काटिलेज कम्प्लीट डैमेज हो गया है और बोन सर्फेस आपस में रब कर रही है उसकेस में नी रिप्लेस्मेंट उसके लिए नेसेसिटी हो जाता है जैसा कि मैंने बताया कि अगर नी रिप्लेस्मेंट अगर हम नहीं करते हैं तो वो डैमेज बढ़ता रहेगा over a period of time और एक ऐसी स्टेज आएगी जब हम bedridden हो जाएगे तो वो स्टेज ना आने पाए जब ये सारी तकलीफे महसूस होती है और एक्सरे में हमें लगता है कि आर्टिकला सार्फिस डैमेज हो गई है और बोन एक दूसरे से रगस खा रही है तो दैट इस दा स्टेज उस पे हमें नी रिप्लेस्मेंट के बारे में डिसीजन लेना चाहिए जिन पेशनको डाइबिडीज ए, हैवी वेड है उन लोगों को थोड़ा सा डाइबिडीज कंट्रोल करना पड़ेगा पहले और थोड़ा सा नी रिप्लेस्मेंट के बारे में हमें सोचना है मेरे क्लिनिक में जो भी पेशन्ट आते हैं मैं उनसे कहता हूँ, मेरे ये तीन स्टेप्स हैं, new replacement के लिए और हर स्टेप के बाद ही दूसरा स्टेप आएगा सबसे पहला स्टेप है, पेशिन को ये महसूस होना कि उसे life में problem हो रही है उसकी day to day life में problem आ रही है, वो कहीं socially active नहीं हो पा रहा है अपनी day-to-day का जो चीजे करना चाहता है वो नहीं कर पा रहा है That is the first stage उसका अपने आप एक self-realization होना कि मुझे इस knee replacement के लिए जाना है या मुझे एक treatment चाहिए जिससे मेरा day-to-day care better हो पाए या daily living अच्छी हो पाए That is stage 1 Stage 2 में उसका हम medical work-up करते हैं जैसे की cardiac check-up, एक knee-ka x-ray और कुछ blood test और फिर anesthetic review ये दोनों चीजे होने के बाद ये stage 2 है अगर ये stage 2 clear हो जाता है उसके बाद surgery आती है तो उसमें हम एक दिन पहले admit करते हैं patient को और फिर next day morning में patient की surgery की जाती है surgery के बाद अब इतने अच्छे anesthetic agents आ गये हैं कि patient को बिलकुल भी post operative दर्द महसूस नहीं होता जो की 50% मरीज की query होती है कि हमारे operation के बाद दर्द कितना होगा कितने दिन हमें परिशान लहना पड़ेगा तो I can guarantee you कि anesthetic agents इतने बढ़िया हैं हमारे पास pain killers इतने बढ़िया हैं कि day one से ही आपको महसूस नहीं होगा कि आपने knee replacement कराया है और second day हम आपकी exercise और walking शुरू करा देते हैं फिफ्थ डे हम discharge करते हैं और पांच्छे दिन जब आप discharge करते हैं आप अपने toilet में खुद स्वैम जा रहे होते हैं और कम से कम नहीं तो पचास मेटर अपने आप तहल सकते हैं walker के support से and over a period of one month with good physiotherapy you can be back to normal social life